लेका द्रश्य आप देख सकते हो बहुत सारे लोग इस मेले में एकत्री थे और दोस्तों ये जलावार का सबसी बड़ा तेजय जी महाराज का मेला ही हेलो दोस्तों कैसे हो आयो का आप सभी बढ़ाऊंगे तो दोस्तों स्वागत करता हूँ आज के इस नए ब्लोग के नए एपिसोड में तो दोस्तों आज तेजय दश्मी और तेजय दश्मी के इस शुबावसर पर हमारे गाउं से कुछी दूरी पर एक तेजय जी महाराज का भवी मेले का एजन रखा गया है और जिसमें आसपास के बारा गाउं की लोग यहां पर एकत्रित होते हैं और मेले का आनंद लेते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको तेजय जी महाराज का मेला का संपूर्ण ब्रह्मन करवाने वाला हूँ तो आप मेरे इस मेले में पहुंच चुके हैं और यहां पर अलग-अलग गाउं से सबी लोग अपना अपना जंडा लेकर यहां पर आये हैं यह सबसे उचा जंडा है और वाकी लोग भी अपना अपना जंडा लेकर यहां पर खड़े हुए हैं और यहां पर मेले मेले में बहुत सारे लोग जहां कि अभी आप यहां पर देख सकते हो और दोस्तों सभी लोग यहां पर एक जगए अपने ज़ंडे को एकत्रित करेंगे जहां पर तेजह जी माराज सभी ज़ंडों की जो नीम की पत्तिया इन पर बांदी जाती है उनको तोड़ कर खाते हैं तो यहां पर देख सकते हो कि लोग ज़ंडे को किस तरीके से आगे बढ़ाते जा रहे हैं और यहां पर सभी ज़ंडों को एकत्रित किया जाएगा और दोस्तों देख सकते हो बहुत ही बहनक नजारा है यहां का देख सकते हो कि कितने लोग यहां पर आपको मेले में दिखाय दोस्तों तेजया जी महाराज का मेला तेजया दश्मी के दिन ही बढ़ता है और इसमें आसपास के बारा गांव के लोग यहां पर एकत्रित होकर मेले का आनंद उटाते हैं और यह खांडिया मिल शेत्री जोकी जहलावार के डुंगर गांव शेत्र के पास पड़ता है यहां पर तेजय जी महाराज का एक बव्य में देखा है जन प्रतिवर्शी यहां पर किया जाता है जिसमें बहुत सारे लोग यहां पर एकत्रित होकर मेले का आनंद उटाते हैं तो दोस्तों आपने वीडियो देखा तो कैसा लगा कमेट में लिखकर हमें जरूर बताए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हर समय की अपडेट आपको समय पर मिलती रहे तो दोस्तों मिलते है किसी नए जगह पर त